हमारे इस ब्रह्मांड की स्रिष्टी आज से लगबग 13 बिलियन साल पहले हुई थी और हम इंसानों की उत्पत्ती आज से 2,00,000 साल पहले हुई है इसका मतलब अगर हम ब्रह्मांड की स्रिष्टी से हम इंसानों की स्रिष्टी के समय की अगर तूलना करे तो ये समय मात्र पल पूरे पृत्वी तरक्की कर ली है और आज हम पूरे पृत्वी पर राज करते हैं आज हमारी साइंस और टेकनोलोजी बहुत ज्यादा अडवांस हो चुकी है और आने वाले सालों में हम और भी ज्यादा अडवांस होने वाले हैं और इन सारे साइंस और टेकनोलोजी के अड पूर्जा का उपयोग करते हैं और आज की समय पे हम इन सब जरुरतों को पूरा करने के लिए 17.35 टेरावाट्स पूर्जा का उत्पादन करने में सक्षम हैं हम ये सोचते हैं कि हम चांद तक पहुँच चुके हैं हर रोज स्पेस में सैटेलाइट्स भेज रहे हैं सुपर कंप्यूटर्स का आविस्कार कर रहे हैं और आने वाले समय में मार्स पर रहने के बारे में प्लान बना रहे हैं और इन सब को देखकर हमें ऐसा लगता है कि हम बहुत ज़्यादा अडवांस हो चुके हैं लेकिन ये तो कुछ भी नहीं है इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आपका ये भ्रम भी तूट जाएगा साल 1964 में सोवियत एस्ट्रोनॉमर निकोलाई कारडाशेव ने पूरे ब्रह्मान के सिविलाइजेशन के आधुनिक्त की जान है और इसी के आधार पर हम किसी भी सिविलाइजेशन की आधुनिक्ता का सठीक परिमाप कर सकते हैं इस स्केल के आधार पर आधुनिक्ता के हिसाब से कारडाशेव ने अपनी थियोरी में तीन तरह के सिविलाइजेशन के बारे में बताया और वो है टाइप वन और आज की हमारी ये वीडियो इसी विशय पर आधारित है। मैं आप लोगों को बता दू कि ये स्केल लॉगरिद्मिक तरीके से काम करती है। इसका मतलब ये कि जैसे जैसे हम एक एक स्टेप उपर चलते चले जाएंगे, वैसे वैसे उर्जा की ज़रूरत इसके मल्टीपल में बदलती चली जाएगी। चलिए अब इन सिविलाजेशन के बारे में विस्तार से जानते हैं। टाइप वन सिविलाजेशन। कारड़ा से रिसर्च के मताबिक टाइप वन वो सिविलाजेशन है जो अपने पूरे ग्रह की सारी उर्जा को कंट्रोल करने में शक्षम इसका मतलब एक ऐसी सब्वेता जो अपने ग्रह पर मौझूद सारे नैचरल रिजोर्सेश का पूर्ण इस्तमाल करने में और सूरज से आने वाली रोशनी को एब्सॉर्ब करके उसका पूरा इस्तमाल करने में सक्षम है। लेकिन हम हमारे सूरज से आने वाले उर्जा का पूर्ण इस्तमाल अभी भी नहीं कर पाए हैं। एक रिजोर्च के मुताबिक हम सूरज से आने वाली उर्जा का मात्र 14,000 भाग का एक भागे इस्तमाल करने में सफल हुए हैं। और इस आकड़े को देखकर हमें ये लगता है कि हमें टाइप 1 सिविलिजेशन बनने में ही कई हजारों साल लगेंगे। लेकिन दोस्तों आप दिल छोटा मत करिए क्योंकि जैसे मैंने आप लोगों को पहले बताया था कि ये अडवांस्मेंट का ग्रोथ लोगरिद्मिक है और इसका मतलब ये कि हम पिछले हजारों सालों में जितने अडवांस नहीं हुए हैं आने इस वी का रूप पूर्ण रूप से अपने हिसाब से चेंज कर पाएंगे और जाने कितना कुछ कर पाएंगे। साइंटिस्ट फ्रीमन डैसन और मीचियो काकू के मताबिक हम आने वाले 100 या 200 सालों में टाइप 1 सिविलाजेशन बन जाएंगे। लेकिन ये टाइप 1 सिवि पन हो रही सारी उर्जा को कंट्रोल करने में सक्षम होगा और इस उर्जा को पूरे सौर मंडल के किसी भी हिस्से में संचार कर सकेगा। ये सुनकर ही किसी सपने जैसा लगता है है और शायद इंपॉसिबल भी लेकिन साइन्स के लिए कुछ भी इंपॉसिबल नहीं है। इसी भी सितारे को चारो तरफ से घेर कर उससे उत्पन हो रही सारी उर्जा को एब्सॉर्ब करेगा। और इसके अलग-अलग मॉडल भी डिजाइन किये गए हैं जैसा आप इन पिक्चरों में देख सकते हैं। इस मॉडल के हिसाब से अगर हम हमारे सूरज से उत्पन हो र अपने सौरे मंडल के सारे प्लैनेट्स पर अपना कंट्रोल कर पाएगी। स्पेस में घूम रहे एस्टरट्स पर माइनिंग करने में सक्षम होगी। और बिसीकली जो मन चाहे वो कर पाएगी। लेकिन दोस्तों आपके मन में ये सवाल तो जरूर आता होगा कि हम इतनी सा सारी उर्जा का करेंगी क्या। इसका इस्तेमाल कहां करेंगी। तो मैं आप लोगों को बता दो कि आने वाले हजार सालों में इस टाइप डू सिविलाजेशन में तबदिल होने के बाद हम ना जाने कैसे कैसे मशीन का आविश्कार करेंगी। रोबोट्स, जाइगांटिक कम्प्यूटर्स, इलेक्ट्रिक प्लेंज, तरह तरह के स्पेश मिसन, दूसरे प्लैनेट पर घर बनाने का काम होगा। और ना जाने क्या कुछ जिसकी कल्पना भी हम आज घर बैटे नहीं कर सकते हैं। चलिए अब आते हैं उस सिविलाजेशन पे जो सबसे अडवांस्ट सिविलाजेशन हैं उसके बारे में यानि टाइप 3 सिविलाजेशन इस सिविलाजेशन का दूसरा नाम गैलेक्टिक सिविलाजेशन भी है। अब तक तो हम सिर्फ अपने सितारे या फिर अपने सौरे मंदलत की सीमित थे। लेकिन टाइप 3 सिविलाजेशन वो सिविलाजे एक साइन्टिफिक तौर पे कलपना का विशय जैसा लगता है लेकिन है नहीं इसलिए इस सिविलाइजेशन के बारे में भी हम जानेंगे ये सिविलाइजेशन भी सितारों की उठजा को कंट्रोल कर उसका यूज करेगा और एस्टरोयट और प्लैनेट्स पर नैचरल रिजो दूसरे पर और ऐसा ना जाने कितने ग्रहों पर इस सिविलाइजेशन के पास टोटल इस नंबर के वाट जितना उर्जा का कंट्रोल होगा बस आप आँखे बंद करके ये कलपना कीजिए कि एक ऐसा सिविलाइजेशन जो गैलेक्सी के सारे ग्रहों पर अपनी बस्ती बसा कर सारे सितारों में डाइसन स्ट्रक्चर के मॉडल की मदद से सारी उर्जा को एब्सॉर्ब कर रहा है सोच कर ही हमारे रॉंग्टे खड़े हो जाएंगे अभी आप सब के मन में ये सवाल उठ रहा होगा कि क्या ये सब कुछ होना पॉसिबल है तो मैं कहूंगा बिल्कुल पॉसिबल है क्यूंकि इन सब रिसर्च के पीछे जितने भी थियोरी जुड़ी है वो सारे फिजिक्स के लॉज को फॉलो करते हैं बस अब हमारे इस चैनल स्पाइपीडिया पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन ओन कर दें तो फिर मिलते हैं आपके साथ अगले वीडियो में तब तक के लिए अलविदा